छत्तीसगढ़ में यूनिसेफ की पहल पर ग्लो ब्लू अभियान यानी बाल हितैषी पंचायत की शुरुआत सक्ती विधानसभा क्षेत्र के जोंगरा गांव से हुई। सक्ती विधायक एवं विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत ने जोंगरा गांव में बाल हितैषी पंचायत की शुरुआत की। इस योजना के तहत बच्चों के स्वास्थ्य और शिक्षा पर कार्य किया जाएगा। साथ ही बच्चों को उनका हर अधिकार मिले इस दिशा में भी काम होगा। दरअसल समाज में बाल अधिकारों के प्रति जागृति और समर्पण का भाव पैदा करने के लिए यूनिसेफ ने ग्लो ब्लू अभियान की शुरुआत की है। पुलिस महानिरीक्षक बस्तर रेंज पी सुंदरराज ने कोंडागांव पुलिस अधीक्षक दिव्यांग पटेल के साथ बस्तर फाइटर फोर्स की ट्रेनिंग कर रहे जवानों से मुलाकात की। जवानों का उत्साह वर्धन करते हुए पुलिस महानिरीक्षक ने कहा कि उनका चयन बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य के लिए किया गया है, इसलिए अपनी नैतिक जिम्मेदारियों का निर्वहन करने के साथ साथ बेसिक पुलिसिंग करते हुए छत्तीसगढ़ पुलिस के लिए कार्य करें। प्रशिक्षणार्थियों से मुलाकात के बाद आईजी सुंदरराज एवं पुलिस अधीक्षक ने उनके मीटिंग एवं प्रशिक्षकों को प्रशिक्षण के संबंध में महत्वपूर्ण टिप्स दिए। बोरगांव पीटीएस फरसगांव में बस्तर फाइटर के 203 जवान प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ के दुर्ग जिले के धमधा विकासखंड के ग्राम कोड़िया में दर्दनाक सड़क हादसा हो गया है। यहां धमधा से दुर्ग की ओर जा रही यात्री बस ने मेडेसरा के तीन युवकों को अपनी चपेट में ले लिया है। इस हादसे में तीनों युवकों की मौत हो गई है। घटना के बाद आसपास के लोगों ने आक्रोश में आकर बस में तोड़फोड़ की। मामले की जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई और पुलिस ने बस को जब्त कर लिया है। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन यहीं समाप्त हुआ। नमस्कार।